तो हमने कल बात किया कि बेंजीन एक वीक नूक्लियो फाइल होगा और उस वीक नूक्लियो फाइल के ऊपर रियक्शन करने के लिए हमें एक स्ट्रॉंग इलेक्ट प्रोफाइल वो स्ट्रॉंग इलेक्ट प्रोफाइल कैसे बनेगा कौन कौन से होंगे शादिये रियक्शन और बेंजीन सेर यहां पर दिखाएन ने दे रहे हैं कोई बात नहीं यह तो रियक्शन और बेंजीन दिखाया है कुछ को सबर करो चलिए है रियक्शन और बेंजीन कौन कौन से होंगे तो अगर बेंजीन हमारा यूपियो फाइल है तो हम उस पे छे या जब नो बज़ेगा टाइम है दस बज़ेगा टाइम है तो बचे दस पांच पे कैसे है हाँ बाई है फोटो हटाव नरवनावाला कौन से है ठीक है तो बेंजीन पे हम छे कॉमन रियक्शने परफॉर्म करते हैं उन छे में से पहली अलकाइलेशन होगा यह जो रियक्शनों की नेम है यह इलेक्ट्रोफाइल के नेम के हैं खाता कि बेंजीन पे लाना चाहते हैं मैं इस इलेक्ट्रोफाइल को बेंजीन पर सब्सक्रिशूट करना चाहते हैं उस इलेक्ट्रोफाइल के नाम पर नार्मल निया रखता है क्या आपको वाज आ रहे हैं तो बेंजीन पे हम पहली रियक्शन करेंगे अलकाइलेशन पेर बीक नलकाइलेशन करने के लिए जो केमील यूजन खोता है वो र अलकाइल हहलाइड बट अलकाइल हालाइड में जो कार्बन होगा यह कोई भी होगा हैलोजन, क्लोरीन, ब्रॉमीन, आयोडीन यह कारबन चेन कोई भी होगी मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, आईसो बुटाइल, तर्शिल बुटाइल, कोई भी होगी, उसके अकॉर्डिंग लिए चले गए तो लेकिन जो अलकाइल हलाइड हम यूज़ करेंगे उसमें कार्बन पे डेल्टा पॉजिटिव होगा और एक्स पे डेल्टा नेगिटिव होगा, हमें ये कन्फर्म हो चुका है कि आर हमारा वीक इलेक्ट्रोफाइल है, ये कन्फर्म हो, लेकिन इसे हमें पहले स्ट्रॉंग में कन्वर्ट करना होगा, अभी तो बेंजीन इसको अप्रोच करेगा, उसके लिए हम आर एक्स के एक्स के साथ रियक्ट करता है, कैसे, एलमीनियम एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, लुइस एसिड या डेटिशेंड मोलीक्यूल होता है, ये एलमीनियम का 3PZ और्बिटल है, जो की खाली में दिखा रहा है, एक्स हैलोजन के उपर लोन क्यार होता है, तो आर एक्स पहले र और एक्स अपने इलेक्ट्रोन डोनेट करता है, इस रियक्शन से जो केमिकल बनता है, वो आर एक्स ए ए एन सी एन 3, एक्स पे पॉजिटिव, ए एन पे नेगिटिव और उनका बॉल्ड बन जाता है, यहां तक समझ बहा है बच्चे, यह सर्, एक्स एलोजन्स इलेक्ट्र नेगिटिव होते हैं, इसलिए उन पे पॉजिटिव चार्ज अंस्टेबल है, और मैटल्स के उपर नेगिटिव चार्ज अंस्टेबल है, तो आर एक्स और एन सी एल्ट्री की रियक्शन से जो कॉम्प्लेक्स बनता है, वो थर्मोडैनमिकली लेस्टेबल होता है, उनी त यार दस बार एड्मिट कर चुको होता है, इसको स्ट्मेबल करने के लिए आर और एक्स कबोन तूट जाता है, इसके तूटने की वज़े से आर पॉजिटिव फ्लस एल्ट्री एक्स और एल्पे नेगिटिव चार्ज यह मॉलीक्यूल अंस्टेबल जाता है और उसे स्टे जिसले हमें आर पॉजिटिव मिलता है कार्बोकिटाइन, जो की हमारी इलेक्ट्रोफाइल का काम करेगा और एन्सी एल्पे एक्स नेगिटिव जो है वो हमारे न्यूक्लियोफाइल का काम करेगा, कल मैंने समझाया था आपको की बेंजीन के उपर पहले इलेक्त्रोफाइ एक करता है और फिर न्यूक्लियोफाइल एच को रिप्लेस करके बेंजीन को दुबारा से अरोमेटिक बनाता है यह बात तो थोड़ी देर पहले इसकी एपसेंस में आर डेल्टा पॉजिटीव और अब इसकी प्रेजेंस में आकर आर पॉजिटीव हो गया एक वीक इलेक्ट प्रोफाइल में कनवर्ट होगे देखो जी बच्चे यह स्मझ में आई यह सर यह सर फिर कैसे होता है बेंजीन रियक्शन करेगा आर पॉजिटीव क्योंकि न्यूक्लियो फाइल तो इलेक्ट प्रोफाइल से ही रियक्शन होगा है और वेंजीन अपना पाई क्लाउड आर पॉजिटीव को देगा यहां मैंने कल सिखाए था आप लोगों को कि X आता है और E आता है जामने उस E का नाम रख दिया है आ यह हो गया उसके बाद न्यूक्लियो फाइल आएगा A L C L 3 X एल पे नेगेटिव चार्ज न्यूक्लियो फाइल एच को विड्राव कर लेगा और दुनों इलेक्ट्रोन दुबारा देकर बेंजीन को ऐरोमेटिक बना देगा ऐसा करने पे बेंजीन का H R से रिप्लेस हो जाएगा और हमारे पास E L C L 3 अलग हो जाएगा जो H पॉजिटिव निकलेगा वो X के साथ अप्रोच करके दुवारा H X होगी तो इसका मतलब अगर बेंजीन में आपने R X और E L C L 3 नाम का केमिकल डाला तो सब्सिचुशन रियक्शन होगी और बेंजीन का H अलकाइल ग्रुप से रिप्लेस हो जाएगा और H X अलग हो जाएगा E L C L 3 यहाँ पर केमिकल तो बेंजीन के H को हटाकर आप कोई भी अलकाइल ग्रुप इंट्रिडूस कर सकते हैं यह एक नेम्ड रियक्शन बन जाएगा जिसका नाम प्रिडल क्राफ्ट अलकाइलेशन पढ़ जाएगा इस रियक्शन में कार्बो केटायन बनता है अलकाइल केटायन बनता है और मैंने आपको बताया कि जहां कार्बो केटायन बनेगा वहाँ रियर्रेंजमेंट हो सकती है तो फ्रिडल क्राफ्ट रियक्शनों का बेसिक इशू कि उनमें रियर्रेंजमेंट रियक्शन हो सकती है इससे क्या मतलब निकलता है अगर मैं आर की वेल्यू पुट करता हूँ CH3 और X की वेल्यू पुट कर देता हूँ CH तो क्या बनेगा इन दोनों की रियक्शन होगी जिससे CH3 पॉजिटिव निकलेगा और अगर जुड़ेगा रिप्लेस हो जाएगा तो बेंजीन पर CH3 ग्रुप आप सब्चिचूट कर सकते है प्लस HCl अलग हो जाएगा देखो यह समझ में आया यह सब्सक्राइगा अब मैं बस R और X की वेल्यू सब्सक्राइगा अगर आप इथाइल ग्रुप लेंगे और AlCl3 डाल देंगे तो इखाइल सब्सक्राइगा यह रियक्शन तब तक सही रिजल्ट देती रहेगी जब तक की Alkyl ग्रुप में दो कार्बन अगर आपके Alkyl ग्रुप में तीन कार्बन हुए तो समस्य खड़ी हुए अगर आपने प्रोपाइल क्लॉराइड डाला या वन क्लॉरो प्रोपेन के साथ में एल-स्य डाला आर की वैल्यो तीन कार्बन में डाली तो जब क्लॉरो इसके साथ जाएगा तो यहां positive charge आएगा जो की one degree carbocatine है ठीक है और जब one degree carbocatine आपको बनेगा तो मैंने आपको पढ़ा रखा है कई बार पढ़ा रखा है दोनों के लास्टों में की carbocatine अपने आपको rearrange करेगा और यहां से अपना H replace करके one two hydride shift कर सकता है और अपने आपको two degree में convert करवा सकता है देखो जी किसको समझ में आया है तो फ्रीडल क्राफ तलकाइनेशन अच्छे रिजल्ट सिरफ methyl और ethyle में देती है तीन के बाद आप लोग तीन या तीन के बाद आप कोई भी डालेंगे तो उस carbocatine में आपको rearrangement देखने को मिल जाएगी तो इस अवस्था में दो product बनेंगे यह H यहां positive charge लाएगा जिससे कि यह CH CH3 CH3 बनेगा उस carbocatine प्लस बीना rearrangement वाला carbocatine भी अगर react कर जाता है यह बनेगा बट वो वाला ज्यादा stable carbocatine है तो उससे ज्यादा major product बनेगा ज्यादा amount बनेगा यह बनेगा माइनर माइनर दिखाने की लोड नहीं है ठीक है यह सर्ट आपका molecule ऐसा हो जाता है आगे की कहाने उनी लोगों के लिए जो पड़ते हैं नहीं तो गेम बाहर हो जाएगा अगर हम इस molecule को डालते हैं बेंजीन के साथ तो यहां से यह सील जाने के बाद इस पर पॉजिटीव चार्ज आएगा जो की वन डिगरी होगा लेकिन उससे अगले वाले कार्बन के पास मिठाइल ग्रूप लगे हुए है जो की रियरेंज करवा सकते हैं इसको और पॉजिटीव चार्ज इस कार्बन पर यह लाइन समझ में आई यह सर यह सर अगर ऐसा हुआ तो बैंजीन के ऊपर जो कार्बन अटैच होगा वो यह वाला होगा अभी सकार्बन के ऊपर दो तो च्छ थ्री ग्रूप रहेंगे और तीसरा ग्रूप च्छ तू और यह दर घूम करा जाएगा यह वाला पॉड़क्त तो फ्रीडल क्राफ्ट अनकाइलेशन रियक्शनों में यह प्रॉब्लम है कि वो री अर्रेंजमेंट प्रोड़क्स भी सप्लाई करती है तो यह आपकी पहली नेम्ड इलेक्ट्रोफिलिक स्टिटुशन है फ्रीडल क्राफ्ट अनकाइलेशन स्क्रीन शॉट ले लो फिर मैं अगे बगता हूँ बस बजे की क्लास है अब अभी तक मैंने जो मॉलीक्यूल डाले है वो अल्टाइन हेलाइड थी है उसमें एक ही हेलोजन ग्रूप था जो लेकिन दो हेलोजन भी बोस अगर आपके आर एक्स वाले पार्ट में आर एक्स टू है आर एक्स टू है तो ए एल सियल त्री दो क्लोरो को बारी बारी से निकालेगा पहली बार जब सियल जाएगा तो जो बचेगा वो सी एच्टू सियल होगा तब आपकी एक मोल बेंजीन नहीं खर्चोगी दो मोल बेंजीन पहला जो प्रोड़क्ट बनेगा वो सी एच्टू सियल होगा देखो जी किसको समझ में आएगा यह सर्चोगी एक क्लोर हो गया और यह बनी तो डूत्री बार फिर एल सियल त्री इस सियल को ले जाएगा अपने साथ अब यहां पोजिटिव चार्ज आएगा और बेंजीन दोबारा रियक्शन करेगी तो एल सियल थ्री अब दोबारा यूजर नहीं होगा वो दोबारा बेंजीन से अप्रोच करेगा पी एच्टू पोजिटिव बनेगा यहां पो बेंजीन दोबारा रियक्शन करेगी अगर आपके मॉलीक्यूल में दो अलकाइल ग्रूप दो एक्स ग्रूप है तो एक मॉल बेंजीन खर्च नहीं होगा तब दो मॉल बेंजीन खर्च हो देखो बच्चे जिसको समझ में आया हो यह सर्च अगर आपके मॉलीक्यूल का नेम आर एक्स टू नहोकर आर एक्स थ्री हो जाता है तब तीन मॉल बेंजीन लगेगा बेंजीन यहां पोजिटिव पहली बार बनेगा फिर यहीं दूसरी बार बनेगा यहीं तीसरी बार बनेगा तो CH रहेगा पहली बेंजीन से एक बार फिर दूसरी बेंजीन से एक बार फिर तीसरी बेंजीन को संभाद सकता है चार बेंजीन नहीं होगी इसका मतलब अगर आपने आर एक्स और डाल दिया तो भी तीन ही बेंजीन लगेगी तो अगर आपने आर एक्स पोर भी डाला तो भी आपका प्रोड़क्ट जो है वो तीन बेंजीन वाला ही बनेगा तब C रहेगा तीन बेंजीन रहेंगी और H नहीं रहेगा यहाँ पे एक C रहे चोथा बेंजीन आपका रियक्स नहीं चाहिए तो यह है आपका अलकाइलेशन इसमें हम आर एक्स को अल्सील 3 के साथ डालते हैं आर एक्स 2 को अल्सील 3 के साथ डालते हैं या आर एक्स 3 को अल्सील 3 के साथ डालते हैं कितने मोल बेंजीन खर्च होगा वो डिपेंड करेगा गी एक्स ग्रूप कितने हैं तो इस में खर्च होगा तो इसमें आर एक्स ग्रीक्षिर आपाया ग्रीजियर रहा रदा समझ कर दी में तो इसमें तो जड़ी एक्स ग्रीजिक ग्राइए वेंजीन के उपर होने वाली दूसरी नेम रेक्शन प्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन भी हो तो कि प्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन करें लिए चिसले करनी है कि असाइल ग्रूप असाइलेशन, जैसे अलकाइलेशन में अलकाइल को जोड़ते हैं, असाइलेशन में असाइल को जोड़ते हैं, असाइल का मतलब होता है किटोन, तो फिडल क्राफ्ट असाइलेशन में हम बेंजीन लेंगे, और बेंजीन में असाइल डालेंगे, आर सी डबल बोन ओ, ये किट अब ये आपका मोलीक्यूल बन गया एसीड हेलाइड नॉर्मली हम इसे क्लॉराइड यूज परेंगे एसीड क्लॉराइड लेंगे और उसके साथ में एल्सी यल्थी डालएड़ वोप आप लोग समझ चुके हैं एल्सी यल्थी का क्या रोल है सबसे पहले क्लॉरो के लोन प्यर को लेकर आएगा और क्लॉरो को अपने साथ ले जाएगा कुछ इस तरह से आर सी डवल बॉर्ण ओ सी यल्थी क्लॉरो के लोन प्यर को अपने साथ ले जाएगा अपने एंपटी थ्री पी जेड और बितन है ऐसा करने पर आर सी डवल बॉर्ण ओ सी यल्थी का बॉर्ण बन जाएगा एंप्रोड के साथ नेगेटिव पॉजिटिव है जो कि एक अनस्टेबल कॉंप्लेक्स होगा तूट जाएगा लोरो अपना क्लावड लेकर परे ऐसा करने पर आर सी डवल बॉर्ण ओ पॉजिटिव पलस एंप्रोड लेगेटिव ठीग बच्छे यह एलेक्ट्रोफाइल बेंजीन अट्रेक्ट कर लेगा अपने उपर और रिप्लेस्मेंट हो जाएगा सी डवल बॉर्ण ओ आर पलस एक्स एक्स क्योंकि एक्स इस ग्रुप को किटोनिक ग्रुप को असाइल ग्रुप बोड़ यह रियक्शन बन जाएगा फ्रिडल क्राफ असाइलेशन रिप्लेस्मेंट ओफ एक्स बाए असाइल ग्रुप जिसके लिए कैमिकल एसीड क्लॉराइड और यह यह अब आर पार्ट को हम चेंज नाम रखेंगे आर का नाम रखेंगे सबसे छोटा आर इसमें रियरेंजमेंट का भी खत्रा नहीं है क्योंकि यह असाइल के टायन बना हुआ है अलकाइल होता तो रियरेंजमेंट का नाम भी बता रखता है इसीटोफिनोन कोई भी डाल सकते हैं कि टू एच फाइफ सी डबल बॉन्ड ओ सियल एल सियल कि इसे डालेंगे कि यह जाएगा जो भी आर की वैल्यू आप इंट्रोड्यूस करेंगे उसके साब से जाएगा कुछ भी चेंज नहीं आएगा बस आर पार्ट विरी हो सकता है बाकि सब कॉस्टेंट है अगर हमारी बेंजीन में हमारे एसीड कुलराइड में दो तरफ एसीड कुलराइड हुआ जैसे अभी हमने यूज किया तो दो हो तो दो बार रियक्शन होगी जैसे आर एक्स टू हो सकता है वैसे एसीड कुलराइड भी टू हो सकता है इस केमिकल को फोस जीन बुलाते हैं C-O-C-L-2 ये एक कुईजनस गास होती है तो क्या बनेगा अब की बार 2 मोल बेंजीन लगेगा पहले केस में क्या बनेगा एक ट्लोरो औल profound ट्री के साथ जाएगा और पेनजीन पर को दूसरा यह जाएगा यहां positive आएगा देखो जी बच्छा सब्सक्राइब आगया ये सर ये सर ये है अपधी प्रिडल क्राफ्ट असाइलेशन रिप्लेस्मेंट अफ हैच अफ बेंजीन बाइ इलेक्ट्रोफाइल असाइल कि तो वो देखलो आपको कुछ पूछना है तो देखो मेरो स्क्रीनशोट लो मैं अगना रियक्शन चलाता हूँ चलाँ बेंजीन के होने वाला तीसरा रियक्शन हेलो जिनेशन होगा अब आप बेंजीन के ह को रिप्लेस करेंगे एक्स तो कई बच्चे सोच लेते हैं कि बेंजीन में एक्स डाल दो तो एक्स आज़े आगगा वो सोचते भी नहीं कि एक्स की क्या प्रोपर्टी है यहाँ एक्स यहाँ पॉजिटीव चार्ज है एक्स यहाँ नेगेटीव चार्ज है X अगर लेगटीव चार्ज़ है तो वह नूप्लियोफाइल है और बेंजीन भी नूप्लियोफाइल है लेक्ट्ड नहीं कसका घ्रवाना है तो हाफिका केमिकल नहीं हो सकते समझ मैं है बच्छे? यास सर्ट आपको ऐसा कोई केमिकल चाहिए जहाँ पर हैलोजन इलेक्ट्रोफाइल हो क्योंकि यह एक अपर्म्ड न्यूट्लियोफाइल है उसके लिए हम लोग X2 लेते हैं और X2 के साथ में FEX3 लेते हैं हैलोजन लेते हैं और हैलोजन के साथ में FEX3 लेते हैं जो काम ALCL3 करता है अलकाइलेशन और असाइलेशन में सेव वही काम FEX3 भी करता है तो कुछ लोग सोच सकते हैं कि भही ALCL3 डालेंगे तो और येक्शन नहीं होगा होगा बट उतना अच्छे से आउट्पुट नहीं आएगा जितना अच्छे से आउट्पुट ये FEX3 के साथ है कारण क्या है कारण सिंपल है हमारे घरों में जो सबजियां बनती है उन सबजियों में तड़के लगते हैं वो तड़का कई बार जीरे का होता है तो कई बार धनिये का होता है तो कई बार मेथे का होता है आपको अलू की सबजी बनानी है पीरे वाली दाल बनानी है उसमें जीरे का तड़का लगाई है अगर आपको स्वाद निखारना है आपको कड़ी बनानी है आपको पेठा बनाना है तो उसमें मेत्ठे का तड़का लगाई है कि आपको काले वाली दाल बनानी है उसमें हरे धनिये का तरका नहीं तो क्या पीले वाली दाल को मेथ्ये का तरका लगाएंगे तो नहीं बनेगी बनेगी लेकिन उतना स्वाद नहीं आएगा कड़ी को क्या जीरे का तरका नहीं लगा सकते हैं लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा जो मेथ्ये के साथ आएगा समझ रहे हो यह सर यह सब्सक्राइब काफी एक्साइटेंड लग रहे हो इस तरुष्टा तो नहीं कर दिया घरवालों ने तो यह साथ भी रियक्शन होगी बट वह आउट्पुट नहीं है हम उसी कैटलिस्ट को यूज करते है जिसके साथ आउट्पुट मैक्सिमम रहे है एक्स की वैल्यू यहाँ क्लोरो ब्रोमो और आइडो रहे लिए ख्लोरो नहीं रहे लिए उसके दो रीजन पहला रीजन की फ्लोरी ने एक एक्स्पलोसिव केमिकल होता है दूसरा रीजन जो हैलोजन हम यूज कर रहे हैं बच्चे यह मैंने अपको अलकीन और अलकाइन में भी समझाया था कि जो हैलोजन होते हैं उनिके लूज करते हैं लेकिन अदैनी और भीटर नहीं लूज कर रहे हैं तो FE X3 लेंगे तो आइरन के पास भी empty d orbitals होते हैं आप configuration लिख कर देखेंगे आइरन की atomic number 26 के साथ तो इसमें 4S तक जाएगा इसमें 4P और 4D empty orbital के तोर पाएगा तो आइरन के पास अपने empty d orbital रहते हैं उन empty d orbital में वो halogen के electron को खीचने का काम करता है जिसकी वज़े से X2 और FE X3 में reaction हो जाता है और सेम पहले वाला डाइगराम बंग जाता है फिर halogen unstable हो जाता है और तोट जाता है ऐसा करने पे आपको X positive और FE X4 negative मिलते हैं जो की अच्छे electrophile और अच्छे न्यूक्लियों फाइब से समझ में आ गया है येस सर्थ येस सर्थ येस सर्थ येस सर्थ ये और रह गया हो देखो येस के लिए जो आप extra chemical डाल रहे हैं वो extra chemical हों और बच्चे समझदार बच्चा वही से चलता है इलेक्ट्रोफाइल पैदा जाना बस अब इलेक्ट्रोफाइल बन गया है बैंजीन पर आगर रिप्लेस हो जाएगा एक्स और जो एक्स यहां से निकलेगा वो एक्स एक्स की पहुंजा जाएगा इसे बोलते हैं हैलोजीनेशन ठीक है तो अगर आप क्लोरीनेशन करना चाहते हैं तो क्लोरीन एक्टी सी एल्टी डाला जाएगा अगर आप Bromination करना चाहते हैं, Benzene पे Bromo को Replace करना चाहते हैं तो Bromine Fp-B-R-T डाला जाएगा अगर आप I-Donation करना चाहते हैं तो आपको Iodine Fp-I-T डालना चाहते हैं Chlorination करेंगे Chloro, Bromo और I-Don चीक है I-Don के case में reaction reversible पाया जाता है I-Don के case Reversible क्योंकि अभी आप लोगों नहीं किया तो मैं आपको बीप में नहीं जाओंगा लेकिन reaction reversible उसका reason बता देता हूँ Carbon यहां पे छोटा होता है 2P और Iodine यहां पे बहुत बड़ा होता है 5P Carbon और Iodine का बहुत जो है वो थर्मोडैनमीकली unstable होता है तो पर रहते हैं बार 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 बनेगा तूटेगा बनेगा तूटेगा तो reaction reverse में पाई जाती है इकलीब्रियम के अंदर हमें सीखने को मिलेगा एक लॉप ली चैटलर प्रिंसिपर वो सिखाएगा हमें कि equilibrium में अगर कोई process आ जाता है तो उसे forward direction में या backward direction में कैसे रखाएं इस reaction को अभी के लिए आप याद रखे इस reaction को forward direction में रखने के लिए हम HNO3 extra डालते हैं और उसके पास oxidizing properties होते हैं उसकी oxidizing properties की वज़े से हम लोग करते हैं अभी के लिए आप इसने जाते हैं आपके पास है भी नहीं आपके पास अपके पास स्मोचिनेशन मोचिन पता होना चाहिए बच्छे इस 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 इंड को मारने के लिए खतम करने के लिए हम oxidizing agent का प्रियों करते हैं कि हमें सिखाएगा कि अगर आप प्रॉडक्ट को कम करते चले जाए तो equilibrium forward होकारेगा ये सिखाएगा अगर आप product को कम करेंगे equilibrium forward होगा reactle को कम करेंगे तो equilibrium backward हो क् efforts अलिए ब μας से सब्सक्राइब जादा से ज़्यादा फारवर डाइक्षिन में है लोजी नेशन का जो केमिकल होगा है लोजन के साथ में कैटलिस्ट एक्स थी होगा तो टोटल टीम केमिकल होगे और एक्स के साथ में संभव जी अब टैम है के क्लास में आनेगा है अलो संभव जी संभव अभी आए हुआ बेटा बोलो गूंगे तो नहीं हो संभव जी दस बजे की क्लास चर रही है दस शक्तिस होगे है बोलो तो सही बेटा तो पहला केमिकल मन में रिवाइन गरों बच्चे आर एक्स के साथ में ए अन्सियन जो अलकाइल ग्रूप देगा दूसरा केमिकल आर सी ओ एक्स के साथ में ए अन्सियन जो असाइल देगा तीसरा केमिकल एक्स टू के साथ में एक्टी एक्स चोथा हम बैंजीन पे नाइट्रो ग्रुप को ला सकते हैं नाइट्रो मतलब एन नो टू नाइट्रो ग्रुप को इंट्रोडूस कर सकते हैं एक सेकंड रुको अभी नी बेटा नाइट्रेशन नाइट्रेशन का मतलब क्या करें टाइम नहीं मेरे पास क्या करें संभव जी आप संभव टाइम नहीं है मेरे पास हेलो संभव संभव जी हो क्लास में आप हेलो अरे भाई संभव बोल जी आप संभव करें संभव करें मैंने जॉइन नहीं करी क्लास वो तो मैसे डाल रहा है सर वो भार है वो घर पर ही नहीं है क्याता मैंने जॉइन ही नहीं करी इसका मतलब किसी ना किसी ने लिंक दिया उस बच्चे को जो आया है जॉइन करने के लिए पता नहीं सर पता नहीं सर मैंने उसे अभी कॉल किया था क्याता मैंने कनेक्टी नहीं कर रखी झालो पो इब बात्म को इब दो को इब दो को इब दो को इब दो चलो तो नाइट्रेशन करते हैं नाइट्रेशन करने के लिए मैं एन्नो टू इलेक्ट्रोफाइल चाहिए एन्नो टू इलेक्ट्रोफाइल चाहिए तो HNO3 प्लस H2S हम लोग chemical यूस करते हैं HNO3 nitric acid के साथ में H2S ये चोथा chemical होगा ये कैसे काम करता है HNO3 का स्ट्रक्चर बनाएंगे तो ऐसा होता है यह रहा HNO3 ठीक है HNO3 में हम डाल देंगे H-positive HNO3 में डाल देंगे H-positive H-positive H2SO4 है ठोड़ा सा डालना है यह पूरा है तो HNO3 के अंदर हमें NO2 को अलग करना है लेकिन NO2 का बोल्ड पॉन्ड होता है और लेस पोलर होता है क्याँकि N की एलेक्ट्रो नेगीटिविटी नंबर 3 पे और O की electro negativity no.W2 के है, दोन्मों में difference of electro negativity ज़्याधा नहीं है तो इस bond को तोड़ने के लिए हम sulfuric acid का प्रियोंग करते हैं, वो sulfuric acid हमें H positive देता है acid की तरह, और nitric acid के O के lone cell को खीच लेता है है, ऐसा करने के दोरान उसकी protonation हो जाती है और यह diagram है ठीक है देखो जी एक स्को समझ में आया कि यह सब्सक्राइब करने पे अलग हो जाता है और वाटर अलग हो जाता है और एंड की ओपर पॉजिटीव चार जाएगा इस रहें और हमें इलेक्ट्रोफाइल मिलता है नाइट्रो इसे नाइट्रो नियम बुलाते है और हम बैंजीन में इसको डालेंगे तो बैंजीन का एच ग्रूप रिप्लेस हो जाएगा इस प्रोसेस को हम नाइट्रेशन बुलाते हैं यह कैमिकल है जो बैंजीन पर नाइट्रेशन है च्टा प्रोसेस जो बैंजीन पर किया जाता है वह संफोनेशन होता है प्लीज यह कैमिकल्स के नाम ध्यान लखेगा क्योंकि आगे मुझे आपको और्थो पैरा बताना है सल्फोनेशन करेंगे तो बैंजीन में हम सल्फियूरिक ऐसे डालेंगे एक्सेस में कैसे यह काम करेगा सल्फियूरिक ऐसीड ही इसमें मटीरियल का काम करेगा और सल्फियूरिक ऐसीड ही इसमें कैटलिस्ट का भी काम करेगा इसमें मटीरियल का काम करेगा और सल्फियूरिक एसिड ही इसमें केटलिस्ट का भी काम करेगा अच्छ पोजेटिफ ठीक है तो तो ओ का लोन प्यर इस तरफ जाएगा और OH2 पॉजेटिफ बनेगा यह एच्छ पॉजेटिफ कहां से आया है यह एच्छ टू एस तो फोफोर से ही आया है एच्छ टू एस तो फोर ही इसमें सारे काम करेगा तो इसकी प्रोटोनेशन होने के बाद यह बनता है और वाटर अलाउग यह जो केमिकल बनेगा जो इलेक्ट्रोफाइल बनेगा वो एसो त्री एच होगा और वो एसो त्री एच सल्फोनिक ग्रूप होता है और वो सल्फोनिक इलेक्ट्रोफाइल बैंजीन पर आएगा और सल्फोनेशन करेगा इस प्रकार रहेगा यह शोर हो यह सर यह सर अब अपने पांचों के पांचों केमिकल्स को देख लो एक बाद जो मैंने डालकर पर्टिगुलर रियक्टिव ग्रूप डाले हैं इसका स्क्रीन शोट लेलो ताकि मैं आपको रियक्शन बनवा पहूँ इन सभी रियक्शनों में केमिकल अलग अलग डले हैं लेकिन प्रोसेस एक हुआ है रिप्लेस्मेंट आफ एच आफ बेंजीन ठीक है रिप्लेस्मेंट आफ एच आफ बेंजीन बाए इलेक्ट्रोफाइज लाइक उसने मुझे कहा कनवर्ट बेंजीन बेंजीन को बदल दो किसमें इन्टू बन ब्रोमो थी नाइट्रो बेंजीन ऐसा कुछ पूछा गया है तो हमारा रियक्टेंट बेंजीन है और हमें इस बेंजीन को एक केमीकल में बदलना है अब अगर इन्हें देखेंगे इसको और इसको देखोगे तो क्या हुआ है इधर बेंजीन में छे एच थे अब यहां चार हो दो बेंजीन के एच को रिप्लेस किया गया है एक को ब्रोमो को ब्रोमो से एक को नाइट्रो से ब्रोमो से रिप्लेस करना ब्रोमिनेशन कहलाता है नाइट्रो से रिप्लेस करना नाइट्रेशन कहला है वो कोन ये स्टेट गन्न वाला? इसका है ये? कोन ये स्टेट गन्न वाला? हर्श? वो मैने तरी स्टेट गन्न मारनी हो को मा आगे बंदर से? अटायसको? ये अन्ना रख्या है पबजी कहीं का तो बेंजीन पे हमें दो रिप्लेस्मेंट करनी है एक ग्रॉमिनेशन और एक नाइट रेशन कितनों को समझ में आ गया? ये सर्ट लेकिन मुद्द ये उठेगा इस बात का सेलेक्शन करना होगा कि पहले क्या करना है? ग्रॉमिनेशन करना है या नाइट रेशन करना है? ठीक है? उसके लिए आप ग्रॉप्स देखेंगे कि वो दोनों ग्रॉप एक दूसरे के विद्रिस्पेक्ट्टू की सवस्था में हैं कल मैंने आपको बताया था कि अगर हम बेंजीन के कोई माइनस आई माइनस आर का ग्रॉप जोड देते हैं तो वो मेटा डाने अडरेक्टिंग हो जाता है और ड्यक्टिवेटिण हो जाता है और कहा था कि अगर किसी ग्रॉप के पास प्लस-ड हो तो वो और contributors कि अटि इंडीक्टिवेटिंड और डिक्टिवेटिंड दॉनों हो सकता है बढ़ा है आप लोग ने बाद इस है तो उन दोनों groups को देखो, अगर वो दोनों groups एक दूसरे के on, तो वन टो है या वन फोर है कि तो उन फ्री है तो आप पहले वह group जोडेंगे जो माइनास यह माइनस-फाइब वो गुरूप पहले जोड़ना है का help 12 यह वन फोर हो तो पहले वह गूर्व कुझ दões जो runners ऑय माइनस na कि कि की ब्रोमो के लिए माइनस आई प्लस सार होता है घूए है और नाइट्रों के लिए माइनस आई मार्य जरू है पालब अब मैंने कल पड़ाइवा जिनका माइनस आई और प्लस ताए वह ओर्थो पैरा तो इसका मतलब पहला प्रोसीजर जो हमें करना होगा वह नाइट्रेशन करना होगा तो बेंजीन पे जो पहली रियक्शन होगी वह नाइट्रेशन होगी और जो बच्चों ने त्यार कर लिया है नाइट्रेशन करने के लिए केमिकल हनो 3 प्लस ह्ट्योसोफोर होगा पिर करना होगा ब्रोमिनेशन उसके लिए केमिकल ब्रोमिन अजिव या रहते हैं। इस तरह से चूज़ किया जाएगा। अजी समझ में आगया है। यह सर्थ। लाइक वो बोलता यह पहला केस है। ऐसा बोलता वन ब्रोमो पोर मिथाइल बैंजीन यह बोलता। वो चाहता है कि आप बैंजीन को कनवर्ट करें। वन ब्रोमो पोर मिथाइल बैंजीन अब यदी दो सब्सिचूशन होनी है। एक का नाम है मिथाइलेशन मिथाइलेशन का जर्नल रेम अलकाइलेशन एक ब्रोमीनेशन अब चियन करना है। ब्रोमो का मैंने बता दिया माइनस आई प्लस सार होता है और माइनस आई प्लस सार वाले जोता है वो ओर्थो पैराड्रेक्टिंग प्लस डी एक्टिवेट होता है। और मिथाइल का प्लस साई प्लस सार होता है वो ओर्थो पैराड्रेक्टिंग और एक्टिवेटिंग है। दोलों ही ग्रूप और्थो पैरा है बच्चे। लेकिन अगर आपने भ्रोमो को पहले जोड़ा, तो भ्रोमो के आने से reaction orthopara जाएगा, लेकिन slow जाएगा क्योंकि वो orthoparadirecting हो डी activity होगा, तो आपने methyl को अगर पहले डाला तो reaction vandpoor पही जाएगा, झाल झाल को नहीं दो मैं सिर्क रहा है को नहीं बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो कितरों को समय आएगी पहले मिठाइल लेना या ब्रोमो लेना तो हम पहले मिठाइल ग्रूप जोडेंगे क्योंकि इसके रियक्शन फास्ट होगा तो पहला स्टैप अलकाइलेशन होगा पहले है और दूसरा स्टैप होगा बच्चे ब्रोमीन के साथ में इस प्रकार से लिए लाइक उसने बोला कलवर्ट बैंजीन इन्टू वन मिठाइल वन मिठाइल हु लाइको बैंग हुआ थह लू कि हुआ कि हमें यह कनवाइब करना हि कि अभ फटा है कि और तो पहरा रि एक्शन लेकर जाएगा यह माइनस आई माइनस भर मैल कि याइगा और हमें मेर्टा नहीं बना врем can बनना है कि कशा तो हम पहला रिक्शन रहेंगे निकले शन तुसर रयक्शिन तर नीकरी चुर्टाइब कर देंगे मैं पेड़ाइब … तुकी है ? क्या ? क्या ? येस सुट्टाइब जैस्टाइब कर देंगे एक ह्षिए ? यैस सुटराइब क्या ? क्या ? इस तरह से आपको बेंजीन के उपर बचे एक सब्सक्राइब और दो सब्सक्राइब अपको यह अपका है समझ मैं गया इतना यह सर्ट कल हम लोग करेंगे नेक्स्ट रियक्शन बेंजीन पर तो हो गया अब हम नेक्स्ट केटागरी में जाएंगे यह जो कि हमारे स्नेबस का थर्ड पार्ट है उसके बाद हम लोग चलेंगे रोल आफ मेटल्स के उपर और फिर कुछ दो चार नेम्ड रियक्शन होगे किया शाव ने काझ बाद है व आ channel